हेलो गाइस, तो हम लोग प्रेसिडेंट और उसके पावर के बारे में चर्चा कल कर चुके हैं। तो आज हम लोग शुरू करेंगे आपको prime minister and council of minister के बारे में। और यह जो है सो आपको डिज़ाइन किया गया है DIPLOMA और b.e. B.TECH के बच्चों के लिए, लेकिन जो UPSC, PSC और SSC वाले भी बच्चे हैं उनके हिसाब से आप समझिए कि डिज़ाइन है और आप भी इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और इसमें ऑलमोस्ट सारी चीज़ों को कवर किया गया है। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं और समझते हैं कि इसमें क्या है। तो सबसे पहले चीज़ ये है कि जो आपको कार्यपालिका है, कार्यपालिका को अगर आप समझते हैं कि कार्यपालिका क्या है तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, ये तीन जो शक्तियों का बंटवारा किया गया है या पावर का डिवीजन किया गया है, ये क्षैतिज स्तर पे किया गया है, या यूं कहें कि एक ही लेवल पे ये तीनों पावर का बंटवारा किया गया है। मतलब एक ही लेवल पे है, मतलब कि कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका ये तीनों एक ही लेवल पे हैं, तो एक दूसरे के प्रति ये चेक एंड बैलेंस का काम करते हैं। चेक एंड बैलेंस कहने का मतलब ये हुआ कि कोई ये गलती करता है तो दूसरा उसके ऊपर खड़ा हो जाता है, दूसरा गलती करता है तो तीसरा खड़ा हो जाता है। तो इसमें जो है जो मिस्टेक के चांसेस हैं वो क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर और COUNCIL OF MINISTER, जब भी प्राइम मिनिस्टर की बात होगी तो अकेले प्राइम मिनिस्टर की बात नहीं होगी, COUNCIL OF MINISTER के साथ में होगा। तो प्राइम मिनिस्टर के साथ COUNCIL OF MINISTER हो सकता है या COUNCIL OF MINISTER के साथ प्राइम मिनिस्टर हो सकता है। प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करेगा तो council minister, council of minister automatically resign हो जाएगा और खत्म हो जाएगा। तो ये पार्लियामेंट्री सिस्टम की एक खूबसूरती है कि प्राइम मिनिस्टर जो है सो COUNCIL OF MINISTER के साथ में ही आएगा, अपना अकेले नहीं आएगा। इस चीज़ को ज़रा समझ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं बात बता रहा हूँ और एक कई गवर्नमेंट एग्जामों में कई बार पूछा जा चुका है, लेकिन जिनको नहीं समझ में आता है उनके लिए समस्या हो जाती है। अब जैसे इंडिया हो गया, चाहे अमेरिका, इंग्लैंड हो गया, हमारे यहाँ prime minister model of the government है या पार्लियामेंट्री सिस्टम है। पार्लियामेंट्री सिस्टम में head of the state president होता है और head of the government prime minister होता है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर अकेले के प्राइम मिनिस्टर नहीं है, उसके साथ में COUNCIL OF MINISTER का होना जरूरी है, तभी वो प्राइम मिनिस्टर एग्जिस्ट करेगा। अब यहाँ पे है कि specially in the country like India या यूनाइटेड किंगडम, अब यहाँ पे हम लोग इसके रोल और रिलेशनशिप को बांटेंगे प्राइम मिनिस्टर के और फिर समझने की कोशिश करेंगे कि क्या है। तो अब यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर हमने बोल दिया हेड ऑफ द गवर्नमेंट है, तो प्राइम मिनिस्टर को यहाँ पीएम कहा जाता है और यह chief executive and head of the government होता है। मतलब पूरे भारत सरकार में ये सबसे मुख्य व्यक्ति जो हैं वो देश के प्रधानमंत्री हैं। सबसे मुख्य व्यक्ति कौन है? तो देश के हमारे प्रधानमंत्री हैं। अब यहाँ पे बात ये आती है कि ये जो है सो एग्जीक्यूटिव ब्रांच है या ये जो कार्यपालिका है, ये पावर कहाँ से लेती है? तो ये पावर जो लेती है वो पब्लिक से लेती है। कैसे पब्लिक से लेती है? क्योंकि पब्लिक ही इनको चुन करके और देश में बैठाया है। तो इनके पास जो पावर है वो संविधान से नहीं है, वो पब्लिक से है। ये इस चीज़ को याद रखिएगा। कोई बोल देता है संविधान से नहीं, गलत है। इनके पास जो पावर है वो पब्लिक ने इनको चुन करके भेजा है, तो पब्लिक के लिए वो पावर है, न कि संविधान से रिलेटेड है। तो यहाँ पे कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और क्वेश्चन गलत करके आ जाते हैं। ये गलत नहीं होना चाहिए आज के बाद से। ओके, अब यहाँ पे बात ये आती है कि ये जो हेड एग्जीक्यूटिव है, इनके पास जो पावर है वो कहाँ से लिया गया है पावर है, तो ये पब्लिक से लिया गया है या मेजोरिटी पार्टी जो लेजिस्लेचर में जीत करके जाती है, तो मेजोरिटी पार्टी पब्लिक ने ही जिताई है ना, तो अल्टीमेटली पावर तो पब्लिक का हुआ। अपॉइंटमेंट कौन करता है? अभी हमने पिछले वाले लेक्चर में देखा कि अपॉइंटमेंट जो है वह प्रेसिडेंट करता है, ठीक है। और प्रेसिडेंट किसको अपॉइंट करेगा? ऐसा तो नहीं किसी को अपॉइंट करेगा, नहीं, जिसके पास मेजोरिटी होगा उसी को अपॉइंट करेगा। अब कई बार ऐसी केस आ जाते हैं कि मेजोरिटी नहीं है, सपोज that कि मेजोरिटी नहीं है, तब दो तीन पार्टियों को मिला करके मान लीजिए कोई गठबंधन सरकार बनता है और तीनों पार्टी एग्री होकर एक लेटर लिखेगी प्रेसिडेंट को कि मैं तीनों लोग मिल करके फलाना आदमी को अपना प्रेसिडेंट बनाना, PRIME MINISTER बनाना चाहता हूँ, तो फिर प्रेसिडेंट उनको कॉल कर लेगा कि भाई आप आओ और सरकार बनाने का यहाँ पे काम करो। उसके बाद में यहाँ पे फंक्शन की हम लोग बात करते हैं तो ये जो है सो पूरे COUNCIL OF MINISTER या पूरे कार्यपालिका के मुखिया के रूप में या लीडर के रूप में है ये PRIME MINISTER। अब जितने जितने भी मंत्री हैं, क्या कैबिनेट मंत्री हो, चाहे स्टेट मंत्री हो, चाहे बिना पोर्टफोलियो वाले हो, सबके हेड यही हैं। दूसरा चीज है कि कैबिनेट कोई भी डिसीजन लेगा तो इनका उसमें साइन होना जरूरी है। तो पॉलिसी में जब तक इनका साइन नहीं होगा या जब तक ये नहीं चाहेंगे वो पॉलिसी पास नहीं हो सकता है, याद रखिएगा। ये बहुत ही आ, मुद्दे की पॉइंट मैं बता रहा हूं आपको। दूसरा चीज है एडवाइजरी रोल। प्रेसिडेंट को ये हर डिसीजन में प्रेसिडेंट इनके बिना डिसीजन के 99% काम कर ही नहीं सकता है। जब तक ये साइन करके नहीं देते कि फलना आदमी को आप चीफ जस्टिस बनाओ या फलना आदमी को भी ये करो, तब तक प्रेसिडेंट अपने मन से नहीं कर सकता है। तो ये जो है सो है सब कुछ, लेकिन नाम जो है सो पिताजी का लग रहा है। इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन में ये रिप्रेजेंट करेंगे, लेकिन नाम जो लगेगा वो प्रेसिडेंट का लगेगा। डिप्लोमेटिक मैटर सारा ये करेंगे, नाम किसका लगेगा? प्रेसिडेंट का, कि प्रेसिडेंट के बिहाफ पे ये काम कर रहे हैं। तो इस चीज को आपको समझना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट हम बात करेंगे तो जो मंत्रियों का समूह या COUNCIL OF MINISTER होता है, इसका कंपोजिशन जो होता है एक कैबिनेट रैंक का होता है, मतलब सबसे सीनियर मिनिस्टर है, उसके पास बहुत पावर है और वो अपने डिसीजन लेने के लिए फ्री है, एक्सेप्ट, याद रखिएगा, एक्सेप्ट PRIME MINISTER। तो ऐसे कितने डिपार्टमेंट होते हैं? ऐसे मेजर छह डिपार्टमेंट होते हैं, लेकिन यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर हो गया, डिफेंस मिनिस्टर हो गया, एक्सटर्नल अफेयर्स हो गया, ऐसे छह होते हैं, लेकिन यहाँ पे तीन ही का नाम लिया गया है। अब दूसरा लेवल जो होता है उससे थोड़े नीचे वाले जो मिनिस्टर होते हैं वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट होते हैं। तो कैबिनेट मिनिस्टर के अंदर में मिनिस्टर ऑफ स्टेट आते हैं और डिप्टी मिनिस्टर आते हैं, और मिनिस्टर ऑफ स्टेट के नीचे जो है डिप्टी मिनिस्टर आते हैं। ये लोग अब मान लीजिए कैबिनेट मिनिस्टर है, बहुत बड़ा ओहदा होता है, बहुत बड़ा काम है, अकेले सारा काम नहीं कर पाएगा, तो इसलिए इसमें पार्टी में उसमें जो है सो बांट दिया जाता है, तो काम जो है सो बढ़ जाता है, तो इजी वे में काम होता है और एक आदमी पर वर्क, वर्कलोड भी ज़्यादा नहीं रहता और सब चीज़ बढ़िया से चलता है। इसलिए cabinet minister, minister of state और डिप्टी मिनिस्टर बनाए जाते हैं।
अब इनके रोल क्या है, तो देखिए जाहिर सी बात है COUNCIL OF MINISTER जो है सो जितना भी डिसीजन लेता है, प्रधानमंत्री का अपना अकेले का डिसीजन नहीं होता है। तो यहाँ सिंपल है कि ये जो डिसीजन होगा वो कलेक्टिव होगा, और यहाँ पे वो कलेक्टिव पॉलिसी और लॉ जो है सो मतलब ये एक तरह से मंत्रियों का समूह है जिसमें प्रधानमंत्री हेड कर रहा है, लेकिन डिसीजन जो होगा अकेले प्रधानमंत्री का नहीं होगा, मंत्रियों के समूह का होगा। और मान लीजिए मंत्रियों के समूह ने डिसीजन ले लिया है तो प्रधानमंत्री उसको बता देगा कि भाई ये हम लोगों ने डिसीजन लिया है जो देश के हित में है या हित में हो, बाद में जनता फैसला करेगी। और सारे जितने भी डिसीजन जो होते हैं, मान लीजिए कि देश में जितने भी डिसीजन होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, वो कहीं ना कहीं इनका उसमें रोल होता है। और COUNCIL OF MINISTER जो है सो कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबल होता है लेजिस्लेचर के प्रति, मतलब कि लोकसभा के प्रति COUNCIL OF MINISTER जो है सो कलेक्टिवली रूप से जो है सो रेस्पॉन्सिबल है। और मान लीजिए लोकसभा में ही इनके विश्वास मत नहीं है तो इनकी सत्ता वहीं खत्म हो जाएगी। तो देखिएगा जब भी विश्वास मत की बात आती है कि ये सरकार रहेगी कि जाएगी, तो उसका परीक्षण राज्यसभा में नहीं होता है, उसका परीक्षण लोकसभा में होता है, क्योंकि लोगों को रिप्रेजेंट कौन कर रहा है, लोकसभा कर रहा है। राज्यसभा राज्यों को रिप्रेजेंट करता है, तो राज्यों से ज्यादा मतलब नहीं है, हमें लोकसभा से मतलब है। इसलिए जो है सो ये पब्लिक फिगर हैं, यही कहें कि हर एक दिलों के धड़कन है ये इंडिया के। अब यहाँ पे रिलेशनशिप की बात किया जाए तो इनके पास दो तरह के, एक तो कलेक्टिव, एक तो पर्सनल रिलेशनशिप, दूसरा कलेक्टिव रिलेशनशिप। तो प्रधानमंत्री का रिलेशनशिप किसी भी चीज में कलेक्टिव ही मान के चलिए, क्योंकि बिना मंत्रियों के समूह के अकेले काम कर नहीं सकते हैं और अकेले काम हो नहीं सकता है। कुछ दिन के लिए अकेले चल भी सकते हैं लेकिन हमेशा के लिए तो नहीं रहेंगे। तो इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो कलेक्टिवली हम लोग डिसाइड करेंगे। अब हर एक डिसीजन मेकर में जब तक इनका मतलब इन्फ्लुएंस नहीं होगा वो डिसीजन सही हो ही नहीं सकता या वो डिसीजन आगे बढ़ ही नहीं सकता है। इसलिए कहा जाता है कि prime minister head of the government होता है और जो लीडर होता है लोअर, जैसे लो, लोकसभा का ये लीडर भी होता है, ये अपने नाम पे अपने बिहाफ पे किसी और को अपॉइंट कर सकता है, लेकिन लोकसभा का लीडर जो है वो प्रधानमंत्री ही है। और यही जो है सो लोकसभा के पटल पे जाके अपनी बात को कई बार रखते हैं। या जब सांसद ज़्यादा नाराज होते हैं, बोले प्रधानमंत्री को बुलाओ, वो आगे बोलेगा क्या सही और क्या गलत, मैं किसी मिनिस्टर का नहीं सुनूंगा, तो फिर प्रधानमंत्री जी जाके बताते हैं अपनी बात को। तो ये जो है सो इसमें इतना ही था और मुझे लगता है कि मैंने इनके सारे रोल और फंक्शन के बारे में डिटेल में चर्चा कर लिया है। तो वीडियो पसंद आता है तो आपको पता है कि आपको क्या करना है, कैसे रिवार्ड देना है। धन्यवाद।